अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक और खैरियत से हूँ। तो जी आज का मेरा व्लॉग है Ramzan preparations का। तो Ramzan से पहले जो हम basic preparations करते हैं तो उसके लिए मैं सब वेजिटेबल्स वगैरह ले आई थी और यहाँ पे सब मैंने वॉश करके अच्छी तरह रख दी हैं। और ये धनिया और पुदीना है और ये लहसुन है, वन के जी के करीब तकरीबन लहसुन है और अदरक है तीन पाव, क्योंकि लहसुन हमेशा ज़्यादा ऐड होता है और अदरक थोड़ा सा कम ऐड होता है। और ये मैंने शिमला मिर्च और कैरेट्स वगैरह भी ले ली हैं स्प्रिंग रोल के लिए। और टमाटर यहाँ पे है थ्री के जी और प्याज भी थ्री के जी है और टू के जी आलू हैं, क्योंकि आलू तो मस्ट है ना, हर चीज़ में यूज़ होते हैं, वो रोल्स में, समोसे में। और ये बंद गोभी का एक फूल है स्प्रिंग रोल वगैरह के लिए। और हरी मिर्चों का मैंने पेस्ट बना के रखना है, इसलिए वो भी मैंने वॉश करके अच्छी तरह रख लिया है। अब ये सब सब्जियां जब अच्छी तरह से ड्राई हो जाएंगी तो फिर मैं इसकी कटिंग स्टार्ट करूँगी। जी वेजिटेबल सारी अच्छे से ड्राई हो गई थी और अब मैंने इनकी कटिंग स्टार्ट कर दी है। तो सबसे पहले तो जी मैंने यहाँ पे कैप्सिकम ली है, क्योंकि वो तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। अब इसकी मैं थोड़ी सी कैप्सिकम की जुलियन कटिंग करूँगी जो कि स्प्रिंग रोल वगैरह में यूज़ होगी, और थोड़ी सी क्यूब शेप में मैं काटूँगी, क्योंकि जो मेरे बच्चे हैं उनको ज़्यादातर मंचूरियन बहुत पसंद है, तो वो हर थोड़े दिन के बाद उनकी फरमाइश होती है कि मम्मा मंचूरियन और विद चाइनीज़ राइस बना दें। तो इसलिए शिमला मिर्च और कैरेट्स वगैरह तो बहुत ज़्यादा मेरे घर में यूज़ होती रहती हैं। तो अब अभी तो मैं ये वेजिटेबल जो Ramzan के लिए रोल और समोसे वगैरह बना के रखने हैं उसके लिए कटिंग कर रही हूँ इसकी। तो फिर इनको मैं अच्छे से ड्राई करके कटिंग करके और ज़िपलॉक बैग में रख दूँगी। तो जो यूज़ नहीं होंगी वो यूज़ हो जाएंगी प्रिपरेशंस के लिए, और बाकी जो बच जाएंगी वो Ramzan में भी हम वैसे भी यूज़ कर सकते हैं, पास्ता वगैरह में, मैक्रोनी में या लज़ानिया के लिए। तो यहाँ पे मैं फ़टाफ़ट बस कटिंग कर रही हूँ। और अभी मैंने कैरेट, जो मुझे ऑरेंज वाली खैर बहुत अच्छी लगती है रोल्स में और वो उसमें पास्ता वगैरह में, लेकिन ऑरेंज वाली मुझे कैरेट मिल ही नहीं रही थी, तो मैंने ये रेड वाली ले ली। तो आप लोग मेरे साथ साथ रहिए और आप सब भी बताइएगा कि आपने कैसी तैयारी की है Ramzan के लिए। तो जो basic preparations होती हैं वो तो हमें Ramzan से पहले ही कर लेनी चाहिए, ताकि हमारे पास टाइम भी काफ़ी सेव हो जाए और और जो डेली हमने रोज़े की तैयारी, अफ्तारी के लिए तैयारी करनी होती है उसके लिए भी हमारे पास काफ़ी टाइम हो और इबादत के लिए भी टाइम हो। हम ज़रा पैनिक ना हों, क्योंकि छोटे बच्चों के साथ हर चीज़ को मैनेज करना ज़रा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए बच्चों की भी पढ़ाई भी डिस्टर्ब ना हो, आपकी इबादत भी डिस्टर्ब ना हो, इसलिए थोड़ी बहुत तैयारी लाज़मी मुझे लगता है हर घर में होती है। तो मैं भी वही कर रही थी। यहाँ पे मैंने ऑनियन को, जितने भी ऑनियन थे थ्री के जी मैंने सारी कटिंग करके उनके रख ली है। अब इसमें से मैं हाफ़ जो है वो उनको फ्राई करके रख लूँगी। ये देखें जी, क्यूब्स वाली भी काट ली मैंने शिमला मिर्च और वो गाजरें, और ये मैंने चाइनीज़ राइस बनाने थे, उसके लिए मैंने अलहदा से कटिंग की है। इसको भी मैं ज़िपलॉक बैग में सेव करके रख लूँगी। और यहाँ पे लहसुन अदरक भी मैंने अच्छी तरह वॉश कर लिया, अब इसका भी मैंने पेस्ट बनाना है। जी, उस दिन एक रात पहले की ये वो वीडियो मैंने बनाई हुई थी तो काफ़ी लेट हो गया था प्याज वगैरह कटिंग करते हुए, तो फिर मैंने उसे क्लिंग रैप के साथ रैप कर दिया था। और अब मैंने जो है जी कढ़ाई चूल्हे पे रख दी है। अब इसमें मैं प्याज फ्राई करने के लिए रखूँगी। बस ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए, गर्म ऑयल में ही इसको डालेंगे तो फिर जो वो प्याज होती है वो काफ़ी क्रिस्पी बनती है और नरम नरम नहीं रहती। तो अभी मैं यहाँ पे यही चेक कर रही थी कि ऑयल तेज़ गर्म हो गया कि नहीं हो गया। तो अब हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। मैंने लास्ट Ramzan भी प्याज को अच्छी तरह फ्राई करके रख लिया था, ब्राउन कर लिया था ऑनियन को, और मेरी Ramzan काफ़ी अच्छा गुजर गया था क्योंकि जब भी मैंने कोई खाना वाना बनाना होता था तो सब चीज़ें रेडी होती थी, बस फटाफट से उसको ऐड करो और मसाला भूनो और हर चीज़ फ़ौरन से तैयार हो जाती थी। तो मतलब मेरे लिए वो काफ़ी उसमें टाइम भी सेव हो गया था और मुझे इतनी मुश्किल भी नहीं हुई थी और फ़ौरन से खाना भी बन जाता था। और ज़्यादा प्याज फ्राई करने में ही टाइम लगता है, उसके अलावा तो अगर बिरयानी या कौरमा वगैरह बनाना हो तो वो फ़ौरन से तैयार हो जाता है। ये देखें जी, माशाल्लाह माशाल्लाह टमाटर का कलर कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये ऐसे ही रेड कलर के टमाटर थे, ये वीडियो में ऐसे नहीं आ रहे, ये माशाल्लाह से वैसे ही बहुत खूबसूरत है। अब मैंने इनको भी ना बॉईल करने के लिए रख दिया कढ़ाई में और इसको मैं टेन मिनट्स के लिए बॉईल करूँगी और फिर इसका छिलका उतार लूँगी। जी, हमारा जो फर्स्ट बैच था प्याज का वो अच्छे से फ्राई हो गया, बिल्कुल ब्राउन हो गया। तो अब मैं इसको निकाल लूँगी। ये देखें जी, और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने थे। इसको मैं हाथ से मसल रही थी तो कुड़ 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 की जैसे आवाज़ आती है ना वैसे आ रही थी। और सेकंड बैच जो है वो प्याज का मैंने डाल दिया और अभी भी थोड़ा सा प्याज बना हुआ है। तो ये मेरा तकरीबन एक से डेढ़ घंटा लगा था इनको फ्राई करने में। तो ये देखिए ना मेरा वो सेव हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने टू बंच लिए थे पुदीने के और एक बंच लिया था धनिए का, सात से आठ हरी मिर्चें ली थी, दो लेमन्स लिए थे। अब इसकी मैं ग्रीन चटनी तैयार करूँगी। वो तो हर Ramzan में, हर इफ्तारी में मस्त होती है, पकौड़ों के साथ, समोसों के साथ। तो मेरे घर में मेरी बेटी और मेरे हस्बैंड बड़े शौक़ से ग्रीन चटनी का रायता उनको बहुत पसंद है। तो यहाँ पे मैंने आठ से दस ये गार्लिक के क्लोव्स भी ऐड कर दी हैं और अब मैं इसका पेस्ट बनाऊँगी और फिर मैं इसको भी आपको सेव करने का तरीका बताऊँगी कि कैसे सेव कर सकते हैं।
जी, यहाँ पे मैंने दोनों लेमन ऐड कर दिए, पुदीना, धनिया सब और गार्लिक क्लोव्स भी ऐड कर दिए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी ज़ीरा वन टेबल स्पून मैंने ऐड किया था, हाफ़ टेबल स्पून मैंने वाइट सॉल्ट ऐड किया था और थोड़ा सा मैंने ब्लैक सॉल्ट ऐड किया था। तो अब ये मैं क्रॉकरी करके शॉपिंग करके आई थी ग्रोसरी की, तो इंशाल्लाह वो भी, भी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगी जो जो मैं Ramzan के लिए ग्रोसरी करके आई हूँ। तो ये जो बड़ी वाली ट्रे है, आइस ट्रे है, ये मैं टमाटर के पेस्ट के लिए लाई थी, क्योंकि टमाटर का पेस्ट बिल्कुल छोटा छोटा तो हम थोड़ा सा तो ऐड नहीं करते, वो तो ज़्यादा ही जाता है किसी भी हांडी में। तो इसके लिए मैं जो थी ना वो बढ़िया ट्रे लाई थी और साथ ये छोटी लाई थी सिलिकॉन की, क्योंकि इसमें जो भी चीज़ आप वो क्यूब्स में सेव करो फ्रिज में वो बहुत इजीली रिमूव हो जाती है। जैसे कि अगर मैं इसमें कोई भी पेस्ट बना के ऐड करूँ या आइस ही इसमें लगाऊँ तो बहुत ज़्यादा आराम से ना बाहर निकल आती है। तो सिलिकॉन की तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। जी, यहाँ पे मेरी जी ग्रीन चटनी बिल्कुल रेडी होगी। इसमें मैंने बस थोड़ा सा वाटर ऐड किया था ताकि वो अच्छा सा पेस्ट बन जाए। और जी ये मैंने टमाटर को बॉईल करके उसके छिलके उतार के इसमें भी कुछ भी ऐड नहीं किया था और इसका पेस्ट बना दिया था। और इन सबको अब मैं फ्रिज में रख दूँगी। अब यहाँ पे मैं लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाने लगी हूँ। तो लहसुन और अदरक के पेस्ट के लिए मैं हमेशा इसमें टू टेबल स्पून ऑयल और थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करती हूँ, क्योंकि इससे फिर इसका कलर बिल्कुल ख़राब नहीं होता, चाहे आप वन मंथ के लिए भी इसको यूज़ कर लें। और जिनका वो लहसुन अदरक ग्रीन हो जाता है, अजीब सा कलर हो जाता है, इससे ऐसा कुछ नहीं होता। आप इसको वन मंथ बाद भी देखेंगे तो इसका कलर बिल्कुल परफेक्ट ऐसा ही रहेगा। तो ये तो काफ़ी ज़्यादा मेरा बन गया था, तो थ्री मैंने आइस ट्रे में क्यूब्स के लिए लगा दी और बाकी जो मैं डेली यूज़ करती हूँ वो मैंने फ्रिज में एक जार रखा हुआ है, तो बाकी मैंने सारा पेस्ट उसमें ऐड कर दिया। तो ये जी नेक्स्ट डे है और ये है ग्रीन चिली का पेस्ट और ये है हरी चटनी का पेस्ट। ये देखें ये कितने इजीली रिमूव हो गई है, क्योंकि सिलिकॉन से ये बहुत जल्दी निकल आती है और आपके वो चीज़ वेस्ट भी नहीं होती, ना आपको पानी के नीचे इसको रखना पड़ता है, तो बहुत इजीली ये रिमूव हो जाती है। और इतनी प्यारी और कलर इनका इतना प्यारा सी ग्रीन सा आया था, इतनी ब्यूटीफुल लग रही थी ये। तो जी मेरी तो ग्रीन चटनी पूरे Ramzan के लिए सेव हो गई है और ये छोटी फैमिली के लिए तो बहुत इजी है और आराम से बस इसको निकालो। रायता बनाने से तो दो तीन मिनट या पाँच मिनट पहले आप निकाल सकते हैं इसको और बस उसको मिक्स करें और अगर आपको सॉल्ट वगैरह कुछ कम लग रहा है तो सॉल्ट ऐड कर दें। तो ये हमारी ग्रीन चटनी बिल्कुल रेडी हो गई है। अब इसके बाद ये देखें ये लहसुन अदरक के क्यूब्स हैं और ये तो मुझे लग रहा है मेरे टू मंथ्स भी बड़ी इजीली गुजर जाएंगे, क्योंकि जो मैंने एक जार फिल किया हुआ है वो भी फुल है, वो मैंने फ्रिज में रखा हुआ है और जब वो फिनिश हो जाएगा तो फिर मैं क्यूब्स यूज़ करूँगी। तो अब इसको भी मैं ज़िपलॉक बैग में रखूँगी और फिर इसको सेव करूँगी। तो ऐसे जो छोटे छोटे काम हैं, आप अगर आप Ramzan से शुरू होने से पहले ही कर लें तो आपका बहुत ज़्यादा टाइम सेव हो जाता है और कुकिंग भी आपकी बहुत जल्दी हो जाती है। इससे आप अपनी नमाज़ और कुरान पाक इज़िली पढ़ सकते हैं, बच्चों को टाइम दे सकते हैं, घर को मैनेज कर सकते हैं। और ये जी ग्रीन चिली का पेस्ट है और ग्रीन चिली वैसे तो बहुत कम यूज़ होती है, लेकिन अगर आपने राइस बनाने हो या कौरमा वगैरह बनाना हो जिसमें बिल्कुल खड़े मसाले यूज़ नहीं होते तो उसमें आप पेस्ट यूज़ कर सकते हैं। वैसे सब्जियों में तो ग्रीन चिली को काट के जूलियन कटिंग में वही ऊपर से स्प्रिंकल करके अच्छी लगती है। ये देखें जी, ये कितनी बड़ी बड़ी क्यूब्स हैं, ये सारी टमाटर की है। तो टमाटर तकरीबन एक से दो तो हम किसी भी वो सालन में ऐड करते ही करते हैं। तो पहले ये मैंने एक ट्रे इसमें लगाई थी और अब जो बाकी इसका पेस्ट बचा था वो भी मैंने क्यूब्स पर में रख लिया था। तो ये भी मेरे इजीली पूरा मंथ गुज़र जाएगा, तो मुझे इन चीज़ों की टेंशन नहीं होगी। तो अभी ये मेरी प्रिपरेशंस का पार्ट वन है जिसमें बिल्कुल मैंने बेसिक्स जो चीज़ें थी वो शेयर की हैं। ये देखें माशाल्लाह सारे कलर्स हैं, अल्लाह ताला की कुदरत है, इतनी प्यारी प्यारी सब्जियों के कलर हैं और ये सब कितनी प्यारी लग रही हैं माशाल्लाह से। तो फर्स्ट पे जी ग्रीन चिली का पेस्ट है, फिर टमाटो क्यूब्स हैं, फिर ग्रीन चटनी के हैं। और ये हमेशा मैं ना टू के जी का पूरा पैक मंगवाती हूँ मोज़रेला और चेडर चीज़ का। तो वो पूरा पैक होता है तो उसको यूज़ करना होता है, फिर डिफ्रोस्ट करना पड़ता है, तो वो उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। तो मैंने ऐसे छोटे छोटे बॉक्स लिए हुए हैं, तो मैं हमेशा ना इनको छोटे बॉक्स में सेव करती हूँ ताकि जब भी मैंने कोई चीज़ बनानी हो तो मैं सिर्फ एक बॉक्स निकालूँ, उसको डिफ्रोस्ट करूँ और यूज़ कर लूँ, ताकि बाकी जो चीज़ है वो मेल्ट ना करनी पड़े। ये मेरे ग्रीन ऑनियन के फोर पैकेट्स बने थे और ये क्यूब्स का एक पैकेट है और एक जूलियन कटिंग का शिमला मिर्च का पैकेट है। ये लहसुन अदरक के भी टू पैकेट्स थे और ये मैंने धनिए को सेव करके रखा हुआ है टिश्यू पेपर में लपेट के, इसको भी मैंने ज़िप लॉक बैग में रख दिया था। और ये सारी मेरी प्रिपरेशंस थी जो कि मैंने Ramzan के लिए की, खाना बनाने के लिए की, ताकि मेरा भी टाइम सेव हो जाए और मुझे ज़्यादा दिन किचन में ना गुजारना पड़े, मैं कुरान पाक तसल्ली से पढ़ सकूँ, नमाज़ पढ़ सकूँ। और ये है जी बर्फ़ के क्यूब्स भी जो जूस और ड्रिंक्स हम बनाते हैं या लस्सी बनाते हैं उसके लिए यूज़ होते हैं, तो ये मैं उसके लिए। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।